नमस्कार सैनिकों, मैं हूं आपके साथ आपकी पत्रकार नैना शर्मा। उम्मीद करती हूं आप सब सैनिक भाई स्वस्थ होंगे, आप सब अच्छे होंगे। आज इस वीडियो में बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पे आपसे बात करने वाली हूं, तो आखिर तक ज़रूर बने रहिएगा और अपने विचारों को कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा, क्योंकि बहुत ही ज़रूरी विषय है ये बात करने के लिए और हमें इस पे बात करनी ही होगी कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। आपको पता है कि हमारे सैनिकों को बैठे-बैठे एक साल से ज़्यादा हो गया है और सरकार उनकी सुन नहीं रही है। हमारे सैनिकों की ऐसी कोई मांग भी नहीं है जो सरकार पूरी ना कर सके, जो सरकार के बस में ना हो। हमारे सैनिक क्या चाहते हैं? एक तीन जजों की कमेटी ही तो चाहते हैं, वो नहीं बिठा पा रही है हमारी सरकार, ऐसा क्यों? जैसे कि आपको पता है कि जो रेवाड़ी में रैली हुई थी पहले, उसमें हमारे मोदी जी ने कहा था कि 65,000 करोड़ दिए हैं। फिर उन्होंने अपने किसी और भाषण में कहा था कि 70,000 करोड़ रुपए दिए हैं। फिर उन्होंने कहा था कि 90,000 करोड़ दिए हैं। और अब फिर से उनकी रेवाड़ी में जो रैली हुई है उसमें उन्होंने कहा कि हम सैनिकों को एक लाख करोड़ रुपए दे चुके हैं। अब अगर अब एक लाख करोड़ रुपए हमारे सैनिकों को मिल गए हैं तो हमारे सैनिक क्यों अभी भी वहां पर बैठे हुए हैं? क्यों बैठे हुए हैं हमारे सैनिक? अगर उनको एक लाख करोड़ रुपए मिल गए, उन्हें उनका हक मिल गया, उन्हें OROP सही से मिल चुका है, तो अभी भी वो वहां क्यों बैठे हैं? क्यों चल रहा है वो प्रोटेस्ट? सरकार इस बात को जानने की कोशिश क्यों नहीं कर रही है? सरकार अपने भाषण में कह देती है हमने इतने हजार करोड़ दिए हैं, इतने लाख करोड़, अब तो कह दिया एक लाख करोड़ रुपए दिए हैं, तो आपने दिए हैं और फिर भी सैनिक प्रोटेस्ट कर रहे हैं, तो आपने एक बार ऐसा क्यों नहीं सोचा है कि हम सैनिकों से बात करके देखते हैं? जब अपनी रैली में कह सकते हैं कि मैंने सैनिकों को इतने लाख करोड़ रुपए दिए हैं, एक लाख करोड़ दिए हैं, तो आप हमारे सैनिकों से बात क्यों नहीं कर सकते? उनके साथ एक मीटिंग क्यों नहीं कर सकते? उनके साथ आप बात क्यों नहीं कर सकते हैं? आप बस रैली में अपनी स्पीचेस में बोलते हैं, लेकिन जब हमारे सैनिक कह रहे हैं उनको नहीं मिल रहा है और आप तो बढ़ाते ही जा रहे हैं, पैंसठ हजार करोड़ से एक लाख करोड़ पे आ चुके हैं, संख्या बढ़ती ही जा रही है, मगर हमारे सैनिक का प्रोटेस्ट तो वैसे ही चल रहा है, हमारे सैनिकों को तो कुछ नहीं मिल रहा है, हमारे सैनिकों को उनका हक सही से नहीं मिल रहा है, OROP जितना उनको मिलना चाहिए वो सही से नहीं मिल रहा है, तो हमारे सैनिक तो प्रोटेस्ट करेंगे। तो फिर सैनिक जब प्रोटेस्ट कर रहे हैं तो एक बार ऐसा क्यों नहीं सोचा जा रहा है हमारी सरकार से कि उनकी बात सुन ली जाए? जब सरकार ये कह सकती है कि हमने सैनिकों को पैसा दिया है और सैनिक उसी पैसे के लिए प्रोटेस्ट कर रहे हैं, तो क्यों नहीं एक बार हमारी जो सरकार है वो सैनिक से बात कर ले, हमारे सैनिकों से बात कर ले, उनसे पूछ ले कि आप प्रोटेस्ट क्यों कर रहे हो, हमने तो दे दिए।
तो अगर आपने दे दिए तो आप एक बार बात कर लीजिए। और उनकी जो मांग है, क्या मांग है? आपसे पैसा नहीं मांग रहे हैं, फिर से आपसे बस इतना मांग रहे हैं कि तीन जजों की कमेटी बिठा दो, क्योंकि उनको सही से पैसा नहीं मिला है तो वो पैसा गया कहाँ? एक लाख करोड़ रुपए छोटी रकम नहीं है, कहाँ गई वो? ऐसा तो है नहीं कि मोदी जी अपनी जेब से दे रहे हैं ये। वो पैसा किसका था? वो पैसा जनता का था। सरकार को पैसा कौन दे रहा है? जनता दे रही है। हम ही टैक्स के रूप में, अलग-अलग रूप में हम सरकार को पैसा देते हैं। जब वो हमारा ही पैसा है तो वो अकाउंटेबल क्यों नहीं है? उसके लिए ट्रांसपेरेंसी क्यों नहीं है? वो रिस्पॉन्सिबल क्यों नहीं है? क्यों नहीं रिस्पॉन्स कर रही है? क्यों नहीं हमारे सैनिकों से बात कर रही है? बस अपने भाषणों में, अपनी रैली में ये चीज़ का बोल देना, ये आपको रिस्पॉन्सिबल या अकाउंटेबल नहीं बना देता है। आपको हमारे सैनिकों से बात करनी चाहिए। और उनका ये जो प्रोटेस्ट एक साल से ज़्यादा हो चुका है और आप बस हर बार बस रकम बढ़ाए जा रहे हैं कि हमने इतने करोड़ रुपए दे दिए, इतने करोड़ रुपए दे दिए, लेकिन वो करोड़ रुपए जब सही से डिस्ट्रीब्यूट नहीं हो रहे हैं, जब सही से मिल ही नहीं रहे हैं, तो क्या फ़ायदा आपके करोड़ों रुपए देने का? इससे जनता का भी नुकसान हो रहा है, क्योंकि उसका पैसा किसी गलत चीज़ में जा रहा है, जिसको नहीं मिलना चाहिए उसको मिल रहा है, मगर जिसका हक है उसको मिल ही नहीं रहा है। तो फिर जनता का भी पैसा इसके अंदर गलत रूप से इस्तेमाल किया जा रहा है और साथ ही साथ जिसका हक है, जिसको मिलना चाहिए, उसको उसका हक नहीं मिल रहा है। फिर भी हमारे जो सरकार है, हमारी जो मोदी सरकार है, वो सुनने के लिए ही तैयार नहीं है। बस अपने भाषण में वो बोलेंगे कि इतने करोड़ दिए हैं, इतने करोड़ दिए हैं। एक बार अगर वो हमारे सैनिकों से बात कर लेगी कि हमारे सैनिक जो एक साल से वहाँ पर बैठे हैं, एक साल से ज़्यादा हो चुका है अब, तो वो क्यों बैठे हैं, वो क्यों प्रोटेस्ट कर रहे हैं, किस चीज़ की मांग कर रहे हैं? दोबारा पैसे की मांग तो नहीं कर रहे हैं, जांच की मांग की जा रही है कि हमें पैसा सही से नहीं मिल रहा है। लेकिन आप हर उसमें अपने कहते हैं, बढ़ाते ही जाते हैं कि इतने करोड़, पैंसठ हज़ार करोड़ से आप एक लाख करोड़ पे आ गए हैं कि इतने पैसे दे दिए हैं। तो अब वो पैसा गया कहाँ जब सही से हमारे सैनिकों को नहीं मिला है तो? तो वो पैसा गया कहाँ? इसकी जांच के लिए तीन रिटायर्ड जजों की कमेटी ही तो मांग रही है हमारे सैनिक, इतना ही तो मांग रहे हैं, इतना तो हमारी सरकार हमारे सैनिकों के लिए कर सकती है कि नहीं? लेकिन फिर भी अभी भी सरकार बहरी बन के बस बैठी हुई है, हमारे सैनिकों की सुन नहीं रही है। हमारे सैनिकों को जंतर मंतर पर बैठे हुए एक साल से ज्यादा हो चुका है, लेकिन अभी भी उनकी सुनी नहीं जा रही है। तो कितनी ज्यादा हमारी जो सरकार है वो ढीठ बन चुकी है, या उसको इस चीज की आदत ही हो चुकी है, अब सुनने की आदत हो चुकी है और सुन के कहते हैं ना, एक कान से सुन के दूसरे कान से निकालने की आदत हो चुकी है। आप क्या सोच रहे हैं इस बारे में मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और ये जो मोदी जी हर बार कहते हैं कि मैंने तो इतने करोड़ दिए हैं, पैंसठ हज़ार करोड़, सत्तर हज़ार करोड़, नब्बे हज़ार करोड़, और अब तो कह रहे हैं कि एक लाख करोड़ दिए हैं। इनकी अभी जो रेवाड़ी में रैली हुई है उसमें इन्होंने कहा है कि एक लाख करोड़ रुपए जो हैं हमने दिए हैं सैनिकों को, OROP मिला है उनको। तो सैनिकों को तो नहीं मिल रहा है ना सही से, तभी तो सैनिक प्रोटेस्ट कर रहे हैं, तभी तो सैनिक अभी भी प्रोटेस्ट कर रहे हैं, एक साल से ज़्यादा हो चुका है लेकिन अभी भी।
तो आप क्या कहना चाहते हैं इस बारे में, आप सोच कैसे रहे हैं, देख कैसे रहे हैं, वो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मैं हूं आपके साथ आपकी पत्रकार नैना शर्मा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने विचारों को कमेंट में लिखना ना भूलें और इस वीडियो को अपने अन्य साथियों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। मैं फिर से मिलूंगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बने रहिए मेरे साथ। जय हिंद, जय भारत।